Hi everybody, advance GST certificate course का आज है लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम समझेंगे supply under GST. तो उससे शुरू करने से पहले मैं आपको इस कोर्स के बारे में शॉर्ट में समझा दूं। Advance GST certificate course छः महीने का है और हर वीक में तीन वीडियोस अल्टरनेट डेज पे अपलोड होंगी इसी चैनल पर, और वीक एंड में होगी एक लाइव क्लास जिसमें पूरे वीक में जो कुछ भी हमने समझा है उसके बारे में रिवीजन होगी और सभी कैंडिडेट्स जो भी लाइव क्लास में अवेलेबल होंगे वो अपने डाउट पूछ सकते हैं, उसको सॉल्व किया जाएगा। छः महीने के बाद एक ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाएगा जो कि सब्जेक्टिव होगा, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के ऊपर बेस्ड होगा। जो भी कैंडिडेट्स उस एग्ज़ाम को पास करेंगे उन्हें सर्टिफिकेट इशू किया जाएगा जो कि उनके आगे करियर में बहुत काम आएगा। अब ख़ास बात यह है कि जो ये लेक्चर्स अपलोड होंगे, तीन लेक्चर्स एक वीक में जो अपलोड होंगे, ये फ्री ऑफ चार्ज सभी व्यूअर्स के लिए उपलब्ध होंगे हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर। लेकिन ऐसे कैंडिडेट्स जो एग्ज़ाम में अपीयर होना चाहते हैं और लाइव क्लास जो कि वीकेंड में होगी उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, उन्हें एक फॉर्म में रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो ये फॉर्म इस तरीके का होगा जिसमें पूरी डिटेल आपको दे रखी है, वो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। जो भी कैंडिडेट एग्ज़ाम में अपीयर होना चाहते हैं और लाइव क्लास में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, जो बाकी वीडियोस हैं, वीकली वीडियोस हैं, वो तो सभी के लिए अवेलेबल हैं जो वीक डेज में अपलोड होगी। वीकेंड की लाइव क्लास और एग्ज़ाम में जो अपीयर होना चाहते हैं उन्हें फोर डबल नाइन, चार सौ निन्यानवे रुपये की फ़ीस पे करनी होगी। और इस कोर्स के बारे में और मेरे बारे में आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। फीस कैसे पे करनी है? अगर आप फ़ोन पे, पेटीएम या गूगल पे इस्तेमाल करते हैं तो इस नंबर पर आप फोर डबल नाइन ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बैंक ट्रांसफ़र को ज़्यादा प्रेफर करते हैं तो ये रही अकाउंट डिटेल जहां पर आप अपनी ये फ़ी पे कर सकते हैं। उसके बाद आप ये फॉर्म फिल करिएगा जिसमें आपको कुछ बेसिक डिटेल्स अपनी प्रोवाइड करनी है। उसके बाद क्या करना होगा, तो उसके बाद आपने जो पेमेंट करी है उसका स्क्रीनशॉट या आप उसका कोई पेमेंट का प्रूफ आप हमारे इसी नंबर पर व्हाट्सएप कर दीजिए, अगर आप व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं तो। अगर आप चाहें तो इसे ईमेल भी कर सकते हैं और 24 आवर्स के अंदर आपको टैक्स इनवॉइस और एनरोलमेंट नंबर इशू कर दिया जाएगा। और जो भी आपको आगे की इंफॉर्मेशन होगी टाइमली बेसिस पर व्हाट्सएप और ईमेल के ज़रिए आपको मिलती रहेंगी। तो अब शुरू करते हैं आज का लेक्चर नंबर टू, जिसका नाम है supply under GST.
जब हमारी फर्स्ट क्लास थी उसमें हमने Article 366, 366 में जो चेंजेस किए गए थे GST को लाने के लिए, वो सारे चेंजेस को समझा था। उसमें हमने देखा था कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स को डिफाइन किया गया है। तो क्या डिफाइन किया गया है उसको देखते हैं। Article 366 का क्लॉज 12A ये कहता है कि GST का मतलब है मींस एनी टैक्स, यानी कि GST एक टैक्स है। और कौन सा टैक्स है वो हमने पढ़ा था कि ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है, आईडीटी है। क्यों है आईडीटी वो भी हमने इंट्रोडक्शन वाले वीडियो में समझा था। उसके बाद एनी टैक्स ऑन सप्लाई, यानी कि एक ऐसा टैक्स है जो सप्लाई के ऊपर एप्लीकेबल होता है। देखिए दुनिया में कोई भी टैक्सेशन का सिस्टम होता है उसमें एक टैक्सेबल इवेंट होती है। टैक्सेबल इवेंट का मतलब होता है ऐसी घटना, ऐसा पॉइंट जहां पर हम टैक्स लगाएंगे। तो GST में टैक्स कब लगेगा? जब सप्लाई होगी। यहां पर एक बदलाव किया गया GST में, क्योंकि GST से पहले जो ज़्यादातर इनडायरेक्ट टैक्स हुआ करते थे, अगर हम एक्साइज की बात करें तो वह मैन्युफैक्चरिंग पर टैक्स लगता था। अगर हम बात करें वैट की, वहाँ पर सेल होने पर टैक्स लगता था। और अगर ऑक्ट्रॉय जैसी ड्यूटीज़ की बात करें तो गुड्स जब उनकी स्टेट में एंटर करते थे तो जब एंटर होने पे वहाँ पर टैक्स लगता था। अब इन सारी चीज़ों को हटा के साइड कर दिया गया और यहाँ पर सप्लाई वर्ड को ले आया गया। अब ये सप्लाई बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब सप्लाई होगी तभी ही GST एप्लीकेबल होगा। आज इसी को डिटेल में हम समझेंगे। तो GST एक टैक्स है जो कि सप्लाई होने पर लगता है, लेकिन किस चीज़ की सप्लाई? सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज या दोनों। या तो हम गुड्स सप्लाई करें या सर्विसेज सप्लाई करें। तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि गुड्स का मतलब क्या होता है, गुड्स में कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूड होगी और कौन सी चीज़ें इंक्लूड नहीं होती है, और सर्विसेज में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो GST एक ऐसा टैक्स है जो सप्लाई होने पे लगता है, यानी कि यहाँ पर टैक्सेबल इवेंट सप्लाई है, चाहे हम गुड्स को सप्लाई करें या सर्विसेज को सप्लाई करें या दोनों सप्लाई करें, लेकिन ये टैक्स नहीं लगेगा। एक एक्सेप्शन है। कब नहीं लगेगा? जब अल्कोहलिक लीकर जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए इस्तेमाल होता है, अगर वो सप्लाई होगा, यानी कि इस सप्लाई को GST से बाहर रखा गया है। यानी कि अगर अल्कोहलिक लीकर है तो उस पर GST एप्लीकेबल नहीं होगा। तो क्या एप्लीकेबल होगा? उस पर जो पुराना वाला सिस्टम था, जैसे कि वैट वो एप्लीकेबल होगा, या CGST अगर दूसरी स्टेट में ट्रांसफ़र किया जा रहा है तो पुराने वाले सिस्टम के तहत ये टैक्सेबल होगा। तो अब हमें ये समझने की ज़रूरत है कि सबसे पहले गुड्स की डेफिनेशन में क्या-क्या चीज़ें आती हैं और सर्विसेज में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। फिर हम सीखेंगे कि सप्लाई में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड होंगी। तो गुड्स को डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 क्लॉज 52। अब हम देखने वाले हैं CGST Act. CGST Act यानी कि सेंट्रल GST Act. दो तरीके के एक्ट यहाँ पर है, वैसे तो तीन तरीके के हैं, सेंट्रल GST Act और स्टेट GST Act, यानी कि हर स्टेट का अपना एक GST Act है। लेकिन जैसे हमने फर्स्ट जो इंट्रोडक्शन वाली वीडियो थी उसमें देखा था, अगर CGST और SGST तब एप्लीकेबल होता है जब इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन होती है, यानी कि अपनी ही स्टेट में कोई सामान सप्लाई किया जाता है। तो ये दोनों एक्ट सेम है। तो हम CGST Act की जब बात करेंगे, यानी कि CGST Act में जो कुछ भी लिखा है वो कब एप्लीकेबल होगा, जब सेम ही स्टेट में सप्लाई किया जा रहा है। और दूसरा इंपॉर्टेंट एक्ट जो हमें पढ़ना है वो है IGST Act, जिसे कहते हैं इंटीग्रेटेड GST। वो कब एप्लीकेबल होगा? वो तब एप्लीकेबल होगा जब कोई इंटर स्टेट सप्लाई होगी, यानी कि दूसरी स्टेट में सप्लाई करते हैं तो ये एप्लीकेबल होगा। तो फिलहाल हम देख रहे हैं CGST, और CGST में हम सबसे पहले देखेंगे क्लॉज 252 ऑफ सबसेक्शन ऑफ सेक्शन 2। एक चीज़ आपको और मैं बता दूं, ज़्यादातर जो भी एक्ट होते हैं सेक्शन 2 में डेफिनेशन आती है। सेक्शन 2 ज़्यादातर एक्ट में अलग-अलग टर्म्स को डिफाइन करता है, और कुछ पुराने एक्ट हैं जहां पर सेक्शन 3 के अंदर भी डेफिनेशंस आती हैं, बट मोस्टली जो एक्ट्स होते हैं वहां पर सेक्शन 2 के अंदर आप डेफिनेशंस को देखेंगे। तो सेक्शन 2 क्लॉज 52 गुड्स के बारे में बात करता है। ये कहता है every kind of movable property, यानी कि कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी। अब मूवेबल का मतलब ये होता है जो इमूवेबल नहीं है, और इमूवेबल का मतलब वो होता है ऐसी प्रॉपर्टीज जो अर्थ के साथ, जो लैंड के साथ अटैच्ड है। जैसे लैंड है और लैंड से अटैच्ड क्या है, जो परमानेंटली अटैच्ड है, जैसे बिल्डिंग है, ये सारी चीज़ें इमूवेबल प्रॉपर्टी में आती है। उसको छोड़ के जो बाकी कुछ बचा वो सब मूवेबल प्रॉपर्टी है। लेकिन मूवेबल प्रॉपर्टी में भी दो एक्सेप्शन है कि मनी को हम गुड की गुड्स की कैटेगरी में नहीं रखेंगे।
अब मनी का मतलब क्या होता है? अब आप कहेंगे मनी का मतलब तो आपको पता है। अगर पता है तो GST Act में इसे और ब्रॉड तरीके से डिफाइन किया गया है। तो मनी को डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 के क्लॉज 75 में। तो, तो क्लॉज 75 ऑफ सेक्शन 2 डिफाइन करता है मनी को। तो मनी में क्या क्या चीज़ें आएंगी? इंडियन लीगल टेंडर, यानी कि इंडिया में जो भी करेंसी एक्सेप्टेबल है, जैसे जो भी नोट्स हैं वो सारे मनी के अंदर आएंगे, इसे हम गुड्स की कैटेगरी में नहीं रख सकते। या कोई भी फॉरेन करेंसी। इसके अलावा क्या क्या आएगा? अगर कोई चेक है तो चेक भी गुड्स की कैटेगरी में नहीं है, उसे भी मनी के अंदर ही इंक्लूड किया गया है। कोई प्रोमिसरी नोट है या बिल ऑफ एक्सचेंज है, इसकी ब्रॉड डेफिनेशन आप देखेंगे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में। तो प्रोमिसरी नोट बेसिकली यही होता है कि जिसमें एक पर्सन प्रॉमिस करता है कि वो एक सर्टेन अमाउंट, एक फिक्स अमाउंट, एक फिक्स डेट तक किसी पर्सन को पे करेगा, तो प्रोमिसरी नोट होता है। बिल ऑफ एक्सचेंज भी अक्सर जब हम बिजनेस ट्रांजैक्शन करते हैं वहाँ पर बनाया जाता है कि जिसमें जो डेटर है, जिसने कोई सामान खरीदा है, जिसको पेमेंट करनी है, वो ये अंडरटेकिंग देता है कि वो एक जो भी अमाउंट बिल का बना है वो पे कर देगा कुछ टाइम के बाद, जितना भी उसे टाइम दिया जाता है। या हम कहें एल एल ओ सी यानी कि लेटर ऑफ क्रेडिट, या ड्राफ्ट जिसे हम डी डी कहते हैं, पे ऑर्डर हो गया, ट्रेवलर चेक है, मनी ऑर्डर है, पोस्टल ऑर्डर के थ्रू जब पैसे हम ट्रांसफ़र करते हैं, या कोई इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में हमारे पास पैसा है, वो सभी मनी के अंदर इंक्लूड होगा। इसके अलावा ये और कोई, अगर और भी कोई इंस्ट्रूमेंट है जिसे आरबीआई ने अप्रूव किया हुआ है, जो आरबीआई एक्सेप्ट करता है कि इसे हम करेंसी के तौर पर इस्तेमाल करेंगे, तो वो भी मनी के अंदर इंक्लूड होगा। अब क्वेश्चन आता है, कुछ टाइम पहले आपने बिटकॉइन का काफ़ी नाम सुना था, तो क्या जो बिटकॉइन है या बिटकॉइन जिसे हम वर्चुअल करेंसी भी कहते हैं, इसके अलावा और भी कई सारी वर्चुअल करेंसी है, बिटकॉइन एक बहुत फेमस वर्चुअल करेंसी है, क्या वो मनी के अंदर इंक्लूड होगी? और मनी के अंदर इंक्लूड होगी तो हम उसे गुड्स नहीं मानेंगे। तो आरबीआई ने अभी तक बिटकॉइन को ऑथराइज नहीं किया है, रिकॉग्नाइज नहीं किया है, तो जब तक बिटकॉइन रिकॉग्नाइज नहीं हो जाता वो मनी की कैटेगरी में नहीं आएगा, और जब तक मनी की कैटेगरी में नहीं आएगा उसे हम गुड्स के दायरे से बाहर नहीं कर सकते, यानी कि वहां पर GST एप्लीकेबल होगा। तो ये है मनी की definition section 2 क्लॉज 75 पर।
तो गुड्स की जब हम बात कर रहे हैं, every kind of movable property other than money, यानी कि मनी को इंक्लूड नहीं करेंगे, मनी की डेफिनेशन हमने देख ली, एंड सिक्योरिटीज। तो सिक्योरिटीज क्या होती हैं? देखिए स्टॉक मार्केट में कई सारे प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे किसी कंपनी के शेयर्स हैं जिसे हम ओनरशिप कहते हैं, इक्विटी शेयर हो सकता है, प्रेफरेंस शेयर्स हो सकता है, डिबेंचर्स हो सकते हैं। डेरिवेटिव मार्केट में कई सारे आइटम्स होते हैं जैसे फ्यूचर फॉरवर्ड्स, कॉल, ये सारे जो प्रोडक्ट्स होते हैं। कम्युनिटी मार्केट में आपने कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी है, तो ये सारी चीज़ों को हम सिक्योरिटीज़ कहते हैं और इन सिक्योरिटीज़ को गुड्स की कैटेगरी में इंक्लूड नहीं किया जाता। तो हमने सीख लिया कि भाई गुड्स या तो मूवेबल प्रॉपर्टी है, लेकिन मूवेबल प्रॉपर्टी है लेकिन मनी और सिक्योरिटीज उसके अंदर इंक्लूड नहीं होगा। और क्या इंक्लूड होता है? It includes actionable claim. अब एक्शनेबल क्लेम क्या होता है? एक्शनेबल क्लेम को डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 के क्लॉज 1 में, और उसमें कहा गया है कि एक्शनेबल क्लेम का मतलब वो है जो section 3 transfer of property act के अंदर में डिफाइन किया गया है। एक्शनेबल क्लेम को डिफाइन किया गया है क्लेम टू एनी डेट, कोई उधारी है उस पर आपका क्लेम है कि आपको किसी से पैसा लेना है तो वो आप, आपका एक्शनेबल क्लेम है। Other than a debt secured by, अब कैसे सिक्योर्ड होगा? मॉर्गेज, हाइपोथिकेशन या प्लेज। क्या डिफरेंस है? यानी कि ये इसका सिंपल मतलब है कि कोई डेट है यानी कि उधारी है, आपको किसी से पैसे लेने हैं, वो आपका एक्शनेबल क्लेम है। अब मान लेते हैं यहाँ पर मिस्टर ए है, मिस्टर ए है और मिस्टर ए को मिस्टर बी से सौ रुपये लेने हैं, यानी कि ये सौ रुपये का उधार मिस्टर ए ने दिया हुआ था मिस्टर बी को। अब मिस्टर ए को ये पैसा वापस लेना है। अब मिस्टर बी ने प्रॉमिस किया है कि ये दो महीने के बाद पे करेगा। अब मिस्टर ए को पंद्रह दिन के बाद ही अर्जेंट रिक्वायरमेंट आ जाती है, पर मिस्टर बी ने तो प्रॉमिस किया है कि वो दो महीने के बाद पे करेगा। तो मिस्टर ए अप्रोच करता है मिस्टर सी को। अब मिस्टर सी ये कहता है कि भाई आपको ये पैसा दो महीने के बाद मिलेगा, तो एक काम करो, मुझसे आज की डेट में अस्सी रुपये ले लो और मुझे ये राइट दे दो, अपना ये जो डेट है ये मुझे बेच दो और मैं दो महीने का इंतज़ार कर लूँगा और दो महीने के बाद ये जो सौ रुपये हैं ये मैं ले लूँगा, अस्सी रुपये आज आप ले लो। तो मिस्टर ए ने ये जो अस्सी रुपये मिले वो कैसे मिले? क्योंकि मिस्टर ए ने जो अपना ये क्लेम था, जो अपना एक क्लेम था डेट का, इसे बेच दिया मिस्टर सी को। तो मिस्टर सी अस्सी रुपये पे करता है, तो ये जो क्लेम है डेट का इसे एक्शनेबल क्लेम कहेंगे और ये गुड्स की कैटेगरी में आएगा। तो यहाँ पर लिखा है क्लेम टू एनी डेट, लेकिन इसके अंदर क्या चीज़ें इंक्लूड नहीं होती है, जो भी सिक्योर डेट है, कोई भी अगर आपने लोन ले रखा है, अगर वो सिक्योर है तो वो एक्शनेबल क्लेम के अंदर में नहीं आएगा। जैसे होम लोन है, कार लोन है, तो वो नहीं आएगा। हाइपोथिकेशन या प्लेज है, फर्क क्या है? हाइपोथिकेशन में ये होता है कि आपने कोई चीज़ गिरवी रख दी है, यानी कि फॉर एग्जांपल आपने बोला कि आपकी जो वॉच है वो आप आपके पास ही है, उसका जो पोजीशन है वो आपके पास ही है, लेकिन आपने ये एग्रीमेंट कर लिया कि अगर दो महीने के अंदर मैंने पैसे नहीं पे किए, जो उधार के, जो लोन के पैसे हैं, तो आप मेरी वॉच रख लेना। इसे कहते हैं हाइपोथिकेशन, यानी कि वॉच मेरे पास ही है, मैं कह रहा हूं कि अगर मैंने दो महीने के बाद नहीं दिया तो ये वॉच आप ले लेना। प्लेज थोड़ा सा डिफरेंट है। प्लेज में ये होता है कि वॉच मेरे पास नहीं है, मैंने वॉच उस पर्सन को दे दी और उस पर्सन ने बोला ठीक है मैं तुम्हारी वॉच रख रहा हूँ, दो महीने के बाद पैसे ले आना, अपनी वॉच ले जाना। इसे कहते हैं प्लेज। तो किसी भी तरीके का सिक्योर डेट को हटा दो, जितने भी अनसिक्योर डेट है वो सभी एक्शनेबल क्लेम के अंदर आ जाएंगे। तो एक तो अनसिक्योर डेट और दूसरी जो चीज़ है बेनिफिशियल इंटरेस्ट। अगर किसी मूवेबल प्रॉपर्टी में आपका बेनिफिशियल इंटरेस्ट है, अब उस बेनिफिशियल इंटरेस्ट को कैसे समझते हैं? देखिए फॉर एग्जांपल आपके पास एक बहुत बड़ी प्रिंटिंग मशीन है, बहुत बड़ी प्रिंटिंग मशीन है और आपका इस्तेमाल सिर्फ अपने पर्सनल यूज़ के लिए होता है। अब यहाँ पर जो एक पर्सन है वो आपको अप्रोच करता है और वो ये कहता है कि भाई देखो मुझे प्रिंटिंग का बिजनेस करना है और आप मुझे ये मशीन दे दो। तो आप कहते हो ठीक है मैं मशीन तो बेच दूंगा, लेकिन मुझे भी तो ज़रूरत पड़ती है अपने पर्सनल काम के लिए, फिर मैं कहाँ प्रिंट करवाऊंगा। तो ये जो पर्सन है ये कहता है ठीक है आप मुझे ये मशीन बेच दो और आपको जो पर्सनल काम के लिए प्रिंट कराना है वो आप मेरे यहाँ से प्रिंट करा लेना। तो इनके बीच एग्रीमेंट हो जाता है और ये जो पर्सन है जिसने ये मशीन बेची है इसको नाम दे देते हैं मिस्टर ए और ये है मिस्टर एस जिसने खरीदी है ये मशीन। तो मिस्टर ए, अब एग्रीमेंट ये हुआ कि मिस्टर ए ने ये मशीन बेच दी है और मिस्टर ए एक दिन में सौ पेज इस मशीन से प्रिंट कर सकता है फ्री ऑफ कॉस्ट। कितने टाइम के लिए?
दो साल के लिए मान लेते हैं। तो ये एग्रीमेंट हुआ है कि मिस्टर ए ने ये मशीन बेच दी, बेचने के बदले में कुछ पैसे ले लिए, मान लेते हैं पचास हज़ार रुपये ले लिए, और साथ में उसको ये बेनिफिट मिला कि अगर वो चाहे तो रोज़ सौ पेज प्रिंट करवा सकता है इस मशीन से फ्री ऑफ कॉस्ट आने वाले दो साल के लिए। तो ये जो सौ पेज प्रिंट कराने का राइट है, ये बेनिफिशियल इंटरेस्ट है मिस्टर ए का। क्यों बेनिफिशियल इंटरेस्ट है? क्योंकि अब तो उसकी मशीन रही नहीं, ना उसके पास पोजीशन है, ना उसके पास ओनरशिप है, लेकिन फिर भी उसके पास आने वाले दो साल के लिए बेनिफिशियल इंटरेस्ट है। अब मिस्टर ए चाहे तो इस बेनिफिशियल इंटरेस्ट को बेच सकता है। कैसे बेचेगा? मान लेते हैं उसे एक कॉन्ट्रैक्ट मिलता है मिस्टर सी की तरफ से जो फिफ्टी पेजेस प्रिंट कराने के लिए आता है एक दिन। तो मिस्टर ए बोलता है ठीक है मैं आपको हंड्रेड रुपीज़ में फिफ्टी पेजेस प्रिंट करके दे दूंगा। अब मिस्टर ए ये फिफ्टी पेजेस प्रिंट करवाता है अपने जो हंड्रेड पेज का उसके पास राइट था यहाँ से, और बदले में सौ रुपये ले लेता है मिस्टर सी से। अब मिस्टर ए ने क्या बेचा? अपना बेनिफिशियल इंटरेस्ट बेचा। तो ये जो बेनिफिशियल इंटरेस्ट है ये भी एक्शनेबल क्लेम के अंदर आएगा, जिसे हम गुड्स की कैटेगरी में रखते हैं। सो आई होप इतना आपको क्लियर होगा। गुड्स का मतलब है कोई भी movable property other than money and securities. अब तक तो आपको डेफिनेशन भी काफी हद तक याद हो गई होगी। बट इंक्लूड्स एक्शनेबल क्लेम। एक एक टर्म आपको मैं समझा रहा हूं डिटेल में। ग्रोइंग क्रॉप्स, जो क्रॉप्स उग रही हैं वो भी गुड्स की कैटेगरी के अंदर आ रही हैं। Grass and things attached to और forming part of the land which are agreed to be severed, ये इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये है कि गुड्स के अंदर वो सारी चीजें आएंगी जो लैंड से अटैच्ड है, वो भी गुड्स के अंदर आ जाएंगी। लेकिन अगर आप जब वो एक्चुअल में आप कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, जब एक्चुअल में आप सप्लाई करेंगे, उससे पहले आप उसे लैंड में जो अटैच्ड है उससे आप उसे रिलीज कर देंगे। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लेते हैं एक ये फील्ड है, अब इसमें एक ट्री है। अब ये जो ट्री है ये लैंड से अटैच्ड है, तो जब तक ये लैंड से अटैच्ड है ये इमूवेबल प्रॉपर्टी है, इसे हम मूवेबल प्रॉपर्टी नहीं कह सकते।
अब मिस्टर ए जो इसका ओनर है उसने कॉन्ट्रैक्ट किया किसी सप्लायर से कि भाई मैं आपको ये पेड़ बेच दूंगा। अब ये जो पेड़ बेच दूंगा का जो कॉन्ट्रैक्ट है ये गुड्स की कैटेगरी में आ जाएगा, क्योंकि अगर वो ये, ये कॉन्ट्रैक्ट करता है कि जब वो ये बेचेगा तो इस पेड़ को कट कर देगा, जब ये पेड़ कट कर देगा तो ये लैंड से अलग हो जाएगा और मूवेबल प्रॉपर्टी बन जाएगा। अगर वो बोलता है कि ये पेड़ एज इट इज़ ले लो बिना कट करे, तो ये गुड्स की कैटेगरी में नहीं आएगा, और जब तक गुड्स की कैटेगरी में नहीं आएगा उसे हम GST में इंक्लूड नहीं कर सकते। तो आई होप कुछ हद तक समझ में आया होगा गुड्स की डेफिनेशन। अब इसमें से आप में से शायद कई लोग सोच रहे होंगे कि मैं इन टर्म्स को बहुत डिटेल में करा रहा हूँ, पर ये बहुत ज़रूरी है, तभी आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होगा। तो गुड्स का मतलब तो अब हमने समझ लिया, अब हमारी बारी है सर्विसेज का मतलब समझने के लिए। तो सर्विसेज को डिफाइन किया गया है Section 2 के क्लॉज 102 में। तो सर्विसेज पे आ जाते हैं। तो Section 2 क्लॉज 102 साथ साथ याद करते रहिए, जितना भी आप उसको रिपीट करेंगे आपको याद होगा। सर्विसेज का मतलब है anything other than goods, goods को छोड़ के, मनी को छोड़ के और सिक्योरिटीज को छोड़ के जो भी चीज़ होगी वो सर्विसेज के अंदर आएंगी, लेकिन उसके अंदर कुछ और चीज़ें भी इंक्लूड होंगी। हमने मनी को तो छोड़ दिया, लेकिन मनी से रिलेटेड अगर आप पैसे का इस्तेमाल करके आप कोई बेनिफिट लेते हो तो वो सर्विसेज के अंदर आएगा। जैसे आप पैसे खर्च करके आप टैक्सी बुक करते हो, कैब बुक करते हो, आप क्लब में जाते हो, आप रेस्टोरेंट में जाते हो, ये सारी चीज़ें सर्विसेज के अंदर काउंट होती हैं। सिक्योरिटीज़ भी इंक्लूड नहीं होगा सर्विसेज के अंदर में, लेकिन सिक्योरिटीज से रिलेटेड जो सर्विसेज प्रोवाइड करी जा रही हैं वो सभी इसके अंदर आएंगे। फॉर एग्जांपल एक पर, एक प्रोफेशनल है।
पोर्टफोलियो मैनेजर है, वो सजेस्ट करता है आपको कि कौन से शेयर्स में इन्वेस्ट आपको करना चाहिए, तो वो आपको एडवाइस कर रहा है, वो पर्सन सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, वो सिक्योरिटीज नहीं प्रोवाइड कर रहा, वो सजेशन दे रहा है, आपको एडवाइस कर रहा है। उसी तरीके से जो स्टॉक ब्रोकर्स हैं वो आपको ब्रोकिंग की सर्विस दे रहे हैं, तो वो सर्विसेज के अंदर आएगा। लेकिन जो सिक्योरिटीज आपने खरीदी हैं, जो सिक्योरिटीज में आपने ट्रांजैक्शन किया है, शेयर्स में, डिबेंचर्स में, डेरिवेटिव मार्केट में, कमोडिटी मार्केट में, करेंसी मार्केट में, ये सारी चीज़ें इंक्लूड नहीं होंगी सर्विसेज के अंदर में। अच्छा, इसके अलावा क्या इंक्लूड होगा? अगर कोई but includes activities relating to the use of money और इट्स कन्वर्जन बाय कैश। अगर आप मनी को कन्वर्ट करवाते हैं कैश में, कैसे कन्वर्ट होंगे? कई सारे ऑथराइज्ड डीलर्स हैं आरबीआई की तरफ से जो करेंसी कन्वर्जन का काम करते हैं। तो करेंसी जब वो कन्वर्ट करते हैं उस पर एक वो एडिशनल चार्ज आपसे लेते हैं, उसे हम सर्विसेज के अंदर इंक्लूड करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे आपके पास हंड्रेड डॉलर्स हैं, अब हंड्रेड डॉलर्स मान लेते हैं करेंसी एक्सचेंज वाला आपको आ, उसका मार्केट प्राइस लेट से सेवेंटी रुपीज़ है एक डॉलर का, पर डॉलर, वन डॉलर, तो हंड्रेड के हिसाब से सेवन थाउजेंड हो गए। तो सेवन थाउजेंड आपकी करेंसी की वैल्यू है, लेकिन जो ऑथराइज्ड कन्वर्जन प्रोवाइडर है, करेंसी कन्वर्जन प्रोवाइडर है, वो जब आपको प्रोवाइड करता है तो वो आपको सिर्फ सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड प्रोवाइड करता है, क्योंकि जो फाइव हंड्रेड है ये उसने डिडक्ट कर लिए हैं अपने चार्जेस। तो ये जो फाइव हंड्रेड उसने डिडक्ट करे हैं ये सप्लाई ऑफ सर्विस के अंदर काउंट होगा, क्योंकि ये जो पैसा है ये उसने आपसे लिया है अपनी सर्विसेज के लिए। तो यहाँ पर भी ये क्लैरिफाई किया गया है कि जो भी ट्रांजैक्शंस होंगी सिक्योरिटीज़ में, उन ट्रांजैक्शन को सर्विसेज नहीं माना जाएगा, लेकिन उन ट्रांजैक्शन को अरेंज करवाने में जो भी फैसिलिटीज़ आप ले रहे हैं वो सारी चीज़ें सर्विसेज के अंदर आएंगी। तो अब हमने गुड्स और सर्विसेज को अच्छे से डिटेल में समझ लिया है कि क्या चीज़ें गुड्स होंगी, क्या चीज़ें सर्विसेज होंगी। अब हम आते हैं सप्लाई के ऊपर। तो सेक्शन सेवन डिफाइन करता है सप्लाई को। सेक्शन सेवन का सब सेक्शन वन ये कहता है कि सप्लाई के अंदर ये चीज़ें इंक्लूड होंगी। तो कौन कौन सी चीज़ें? ए, बी और सी, तीन क्लॉज यहाँ पर हमारे पास है।
तो section 7 subsection 1 clause A कहता है ऑल फॉर्म्स ऑफ सप्लाई, किसी भी फॉर्म की सप्लाई हो, चाहे वो सेल हो। देखिए सेल का मतलब क्या होता है? सेल का मतलब ये होता है कि आपने कोई आइटम, कोई गुड्स आपने सेल किया, बदले में आपने पैसा लिया, मनी लिया आपने, तो हम उसे कहते हैं सेल। या आपने किसी को ट्रांसफर कर दिया, बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम में ये होता है आपने बदले में पैसा नहीं लिया, आपने कोई सामान बेचा, बदले में आपने कोई सामान लिया, यानी कि सामान के बदले सामान, जिसे हम एक्सचेंज भी कहते हैं। या आपने कोई लाइसेंस दिया, तो टेलीकम्युनिकेशन के लाइसेंस होते हैं, गवर्नमेंट कई सारे लाइसेंसेस इशू करती है। या आपके पास मान लेते हैं कोई कॉपीराइट है तो आपने उसका लाइसेंस दे दिया, पेटेंट है उसका लाइसेंस दे दिया किसी को इस्तेमाल करने के लिए, बदले में पैसा ले लिया, तो इसे हम सप्लाई के अंदर इंक्लूड करेंगे। रेंटल, लीज, या आपने डिस्पोज कर दिया, कोई मशीन थी इस कबाड़ी वाले को स्क्रैप में बेच दिया, तो ये सारी चीज़ें सप्लाई के अंदर इंक्लूड होंगी, बशर्ते it is made for a consideration, यानी कि बदले में आपको भी कुछ मिला हो। अब कंसिडरेशन का क्या एग्जैक्ट मीनिंग इस एक्ट में है वो हम देखेंगे सेक्शन 2 के क्लॉज 31 में। तो सेक्शन 2 का क्लॉज 31 डिफाइन करता है कंसिडरेशन को। Consideration in in relation to the supply of goods और सर्विसेज और बोथ इंक्लूड्स एनी पेमेंट, किसी भी तरीके की पेमेंट मेड और टू बी मेड, या तो आपने कर दी है या आप करने वाले हैं, यानी कि आपने पैसा दे दिया है या पैसा आप पे करने वाले हैं, यानी कि प्रेजेंट भी, पास्ट भी और फ्यूचर भी, तीनों कंसिडरेशन इसके अंदर इंक्लूड होगी। आपने पैसा पहले पे कर दिया है, पास्ट में पे कर दिया है, अभी आप पे कर रहे हैं या आने वाले टाइम में पे करेंगे, यानी कि फ्यूचर कंसिडरेशन वो भी इंक्लूड होता है इसके अंदर। वेदर इन मनी, चाहे मनी की फॉर्म में हो, मनी की डेफिनेशन हमने देखी है, और अदरवाइज या उसके अलावा भी, मनी के अलावा क्या होगा, यानी कि बदले में आपने कोई सामान दे दिया, आपने मान लेते हैं आपके पास 2 किलो राशन था, 2 किलो आपके पास आलू थे, उसमें से आपने 1 किलो आलू दे के आपने दो किलो एक किलो आटा खरीद लिया, 1 किलो आलू आपने दिए, बदले में 1 किलो आटा आपने खरीद लिया, तो वो जो आटा आपने खरीदा आलू के बदले में वो कंसिडरेशन है।
इन रिस्पेक्ट ऑफ और इन रिस्पॉन्स टू और for the inducement of the supply of goods. किसके लिए, किस लिए कर रहे हैं आप ये, क्यों आप पे कर रहे हैं? आप पे इसलिए कर रहे हैं ताकि सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस और बोथ हो सके, वेदर बाय द रिसिपिएंट और एनी अदर पर्सन। का क्या मतलब है? यानी कि कंसिडरेशन या तो आप खुद पे करिए, आप बायर हैं तो आप खुद पैसा पे करेंगे, या आपके बिहाफ पे कोई और पे कर दे तो भी वैलिड कंसिडरेशन मानी जाएगी। बट शैल नॉट इंक्लूड, अगर गवर्नमेंट कोई सब्सिडी दे रही है, तो गवर्नमेंट भी तो आपके बिहाफ पे पैसा पे कर रही है ना। अगर आपको याद होगा या शायद आपको ध्यान में होगा, जो एलपीजी सिलेंडर्स आते हैं उसमें गवर्नमेंट सब्सिडी देती है, तो जो उसमें गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है वो आपके बिहाफ पे पैसा पे कर रही है, तो जो आपके बिहाफ पे पैसा पे किया जाएगा वो तो कंसिडरेशन के अंदर इंक्लूड होता है, लेकिन क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट पे कर रही है तो इंक्लूड नहीं होगा। इसका जो क्लॉज सब क्लॉज बी है, the monetary value of any act और forbearance in respect of और in response to supply of goods और सर्विसेज और बोथ। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब सिर्फ इतना है कि आपने कोई सामान खरीदा, अब बदले में आप पैसा पे नहीं कर रहे हैं, आप बदले में ये बोल रहे हैं कि भाई मैं कोई तुम्हारे लिए काम कर दूंगा, कोई एक्ट कर दूंगा जिसकी मनी लीगल वैल्यू। फॉर एग्जांपल, अगर कोई फिल्म स्टार है, अगर कोई एक्टर है, वो कोई सामान खरीदता है और बोलता है बदले में मैं आपका प्रमोशन कर दूंगा, तो कोई एक्ट कर रहा है, तो वो जो प्रमोशन का काम है वो उसके लिए एक कंसिडरेशन है। और फोरबियरेंस, या फिर वो ये कहता है कि भाई मैं आपका ये सामान खरीद रहा हूँ और मैं आने वाले दो साल के लिए आपके किसी भी कॉम्पिटिटर का काम नहीं करूँगा, यानी कि या तो कोई काम करे या वो कोई काम ना करे, जो कि कंसिडरेशन के बराबर होगा, लेकिन इसमें भी सब्सिडी गवर्नमेंट की तरफ से इंक्लूड नहीं होगी। प्रोवाइडेड दैट, इसे कहते हैं प्रोवाइजो। जो भी प्रोवाइजो आप देखेंगे वो प्रोवाइडेड दैट से शुरू होते हैं किसी भी सेक्शन के अंदर, और ये एक तरीके के एक्सेप्शन होते हैं। अगर किसी भी तरीके का डिपॉजिट है उसे हम कंसिडरेशन नहीं मानेंगे, क्योंकि जो डिपॉजिट है वो कंसिडरेशन सप्लायर ट्रीट कर नहीं रहा है। फॉर एग्जांपल, आप बैंक में अपना फिक्स्ड डिपॉजिट रखते हैं, तो जो फिक्स्ड डिपॉजिट आपका है वो कोई कंसिडरेशन नहीं है। या फिर आपने कोई आ, आप कार खरीदना चाह रहे हैं और उसके लिए आपसे डिपॉजिट अमाउंट लिया गया, तो जो डिपॉजिट अमाउंट है, या फिर आपने किसी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया उसमें कुछ डिपॉजिट अमाउंट लिया गया, डिपॉजिट मतलब ये होता है कि एक तरीके से सिक्योरिटी ली गई, तो वो रिफंडेबल होती है कि अगर जब आपका वो एक्ट आप या जो भी आप एक्टिविटी है वो नहीं करते हैं, बीच में छोड़ देते हैं, तो एंड सो अगर उसे एडवांस ट्रीट कर लिया जाता है सप्लायर की तरफ से तो तो कंसिडरेशन हो जाएगा, लेकिन अगर उसे एज अ सिक्योरिटी ट्रीट किया जाता है तो वो कंसिडरेशन के अंदर नहीं आएगा। तो आई होप आपको कंसिडरेशन का मीनिंग क्लियर होगा। किसी भी तरीके की फॉर्म हो, चाहे सेल, ट्रांसफर, बार्टर, कंसिडरेशन के बदले होनी चाहिए बाय अ पर्सन। तो पर्सन के अंदर कौन इंक्लूड होगा? सेक्शन 2 क्लॉज 84 में पर्सन को डिफाइन किया गया है। तो पर्सन को क्या डिफाइन किया गया है? पर्सन को कहा गया है कि कोई भी या तो नेचुरल पर्सन हो या आर्टिफिशियल लीगल पर्सन हो, चाहे कोई कंपनी हो, चाहे कोई एलएलपी हो, चाहे कोई फर्म हो, चाहे कोई सोसाइटी हो, चाहे कोई ट्रस्ट हो, चाहे कोई आर्टिफिशियल पर्सन हो, वो सारी लोग पर्सन के अंदर इंक्लूड होंगे। तो जब हम यहाँ पर पर्सन की बात करते हैं तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो या पब्लिक लिमिटेड कंपनी हो, वो सब भी इसके दायरे में आते हैं। इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, यानी कि ये जो भी सप्लाई की जा रही है ये बिजनेस पर्पस के लिए होनी चाहिए। तो section 7 सबसेक्शन 1 क्लॉज ए के अंदर हम उसे सप्लाई मानेंगे। अब बिजनेस का क्या मतलब है? तो बिजनेस का जो मतलब है उसको भी डिफाइन किया गया है, और उसको डिफाइन किया गया है सेक्शन 2 के क्लॉज 17 के अंदर। तो यहाँ पर लिखा गया है बिजनेस इंक्लूड्स एनी ट्रेड, जो इसका क्लॉज ए है 17 का सब क्लॉज ए है, any trade, commerce, manufacture, profession, vocation, adventure, wager और एनी अदर सिमिलर एक्टिविटी। कोई भी व्यापार वो करे, ट्रेड कॉमर्स का मतलब सामान खरीदना बेचना, या अगर वो मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रहा है तो उसे भी हम बिजनेस के अंदर काउंट करेंगे। या अगर उसका कोई प्रोफेशन है, चाहे वो आर्किटेक्ट है, चाहे वो डॉक्टर है, वो सब भी इसके अंदर इंक्लूड होंगे। या वोकेशन है। देखिए प्रोफेशन वोकेशन में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। प्रोफेशन का मतलब तो ये होता है कि एक लीगली ऑथराइज्ड बॉडी है जिसने ऑथराइज कर रखा है, जैसे डॉक्टर है उसको एक कंट्रोलिंग बॉडी है जो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, जैसे एडवोकेट्स हैं बार काउंसिल ऑफ इंडिया है, जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, कंपनी सेक्रेटरीज हैं, वो सब लोग तो प्रोफेशन के अंदर आते ही हैं। वोकेशन के अंदर बाकी जो चीज़ें रह गई, जैसे जो भी फ्रीलांसर हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक्टर हैं, जो भी लोग मॉडलिंग कर रहे हैं, या फिर कोई भी लोग जो किसी करियर में अकेले काम कर रहे हैं, वो सब लोग वोकेशन के अंदर इंक्लूड हो जाएंगे। किसी भी तरीके का एडवेंचर एक्टिविटी है या वेजर है, वेजर का मतलब होता है कि एक तरीके का गैम्बलिंग का कोई भी काम है या इससे रिलेटेड जो भी एक्टिविटी है, वेदर और नॉट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, whether or not it is for pecuniary benefit. Pecuniary benefit का मतलब क्या है? पिक्यूनरी बेनिफिट का मतलब है चाहे बदले में वो पैसा लें या ना लें, उस वो एक्टिविटी बिजनेस के अंदर आएंगी। एनी एक्टिविटी और ट्रांजैक्शन, अब यहाँ पर आप सोचेंगे कि ये इसका क्या मतलब, whether or not it is for a pecuniary benefit. तो अभी जब हम आगे सप्लाई का आगे हम सब क्लॉज पढ़ेंगे तो उसमें हम ये देखेंगे कि कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो फ्री में भी, कुछ सप्लाई ऐसी है जो फ्री में भी प्रोवाइड करी जा रही है, तो भी उसे हम सप्लाई ट्रीट करते हैं और उस पर टैक्स लगाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर बिजनेस में लिखा गया है whether or not it is for a pecuniary benefit. Any activity or transaction in connection with or incidental, यानी कि सब क्लॉज ए में जो भी हमने ट्रेड, कॉमर्स, मैन्युफैक्चर, प्रोफेशन की बात करी, उससे रिलेटेड जो भी वो काम करते हैं वो सारी चीज़ें बिजनेस के अंदर आएंगी। फॉर एग्जाम्पल कोई प्रोफेशनल है, वो बुक लिखता है या आर्टिकल उसने लिख दिया है, वो एंसिलरी एक्टिविटी है, तो वो भी इसके अंदर इंक्लूड होगा। Any activity or transaction in the nature of sub clause A whether or not there is volume, ये नहीं डिपेंड करता कि वो एक करोड़ का या दस लाख का काम करेगा तभी वो बिजनेस में आएगा, चाहे वो कितने भी अमाउंट का या कितने भी वॉल्यूम का, कितने भी ट्रांजैक्शन वो करें, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर वो सब क्लॉज ए के अंदर फॉल कर रहा है तो उसे हम बिजनेस ट्रीट करेंगे। Sub clause D, supply or acquisition of goods including capital goods and services in connection with commencement or closure of the business. Business को शुरू करने के लिए अगर उसने कोई भी सामान खरीदा है जो कि कैपिटल गुड्स है, यानी कि कोई फिक्स्ड एसेट्स है, कोई मशीनरी है, लैंड है, फर्नीचर है, बिल्डिंग है, या उसने कोई सर्विसेज ली है बिजनेस को शुरू करने के लिए या बंद करने के लिए। फॉर एग्जांपल उसने टैक्स कंसल्टेंसी ली है, या फिर उसने कंपनी सेक्रेटरीज की सर्विस ली है बिजनेस को क्लोजर करने के लिए या ओपन करने के लिए, वो सारी चीज़ें भी इसी बिजनेस के अंदर आएंगी। Provision by a club, association, society है, उसने अपनी मेंबरशिप दे रखी है, फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं। कई सारे क्लब्स होते हैं जो अपने मेंबर्स को, जैसे स्पोर्ट्स क्लब हो सकते हैं, म्यूज़िक क्लब हो सकते हैं, वो अपने मेंबर्स को स्पेसिफिक सर्विस प्रोवाइड करते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड करते हैं। क्यों प्रोवाइड करते हैं? क्योंकि वो मेंबर है, और मेंबर क्यों है? क्योंकि उन्होंने मेंबरशिप फ़ी पे करी है। तो वो सब भी बिजनेस के दायरे में आएंगे। Admission for a consideration of person to any premises. Premises का मतलब किसी भी जगह पर आप उस पर्सन को एंट्री दे रहे हो फॉर अ कंसिडरेशन और उससे बदले में कुछ ले रहे हो। फॉर एग्जांपल आप क्लब्स में जाते हैं, आप बार में जाते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं, या फिर आप किसी होटल में जाते हैं, तो वहाँ पर आपको अंदर एंट्री के लिए कुछ पेमेंट करनी पड़ती है, तो ये बिजनेस के अंदर आएगा। Services supplied by a person as the holder of an office which has been accepted by him in the course or furtherance of his trade, profession or vocation. Services supplied by a person as a holder of an office. कोई ऑफिस होल्ड करता है, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई डॉक्टर है, उसने अपना क्लिनिक ओपन कर रखा है, तो वो भी बिजनेस के अंदर इंक्लूड होगा। बाय अ पर्सन, और पर्सन के अंदर कोई भी पर्सन हो सकता है, नेचुरल पर्सन भी हो सकता है और आर्टिफिशियल पर्सन भी हो सकता है। Activities of a race club including by way of totalizator or a license to bookmaker or activities of a licensed bookmaker in such club. तो ये जो रेस क्लब्स होते हैं जहाँ पर गैम्बलिंग करी जाती है और हॉर्स रेसिंग कराई जाती है, कई तरीके की रेसिंग कराई जाती है, तो वहाँ पे जो लोग वो रेस करवा रहे हैं या फिर जो बुक मेकर हैं जो सारे रिकॉर्ड रख रहे हैं, वो सारे लोग जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं वो बिजनेस एक्टिविटी के अंदर आएगा। एक्टिविटी और transaction undertaken by central government, state government और local authority in which they are engaged as public authorities. अगर सेंट्रल गवर्नमेंट भी कोई काम कर रही है, इस तरीके की एक्टिविटी कर रही है, तो वो भी बिजनेस के अंदर इंक्लूड होगा, और बिजनेस के अंदर इंक्लूड होगा तो वहां पर भी GST एप्लीकेबल हो सकता है।
अब हम वापस से आते हैं Supply के ऊपर। तो क्लॉज ए सबसेक्शन वन का ये कहता है किसी भी तरीके की Supply है, गुड्स की, सर्विसेज की, sale, transfer, barter, exchange, licence, rental, lease और डिस्पोजल मेड और एग्रीड टू बी मेड, बदले में पैसा ले रहे हैं और किसी पर्सन से ले रहे हैं। पर्सन का डेफिनेशन बताया, कंसिडरेशन क्या क्या होती है वो चीज़ें हमने देख ली, और किस लिए ले रहे हैं, बिजनेस एक्टिविटीज़ की। तो ये क्लॉज ए के अंदर तो Supply मान ली जाएगी। क्लॉज बी बात करता है इंपोर्ट के बारे में। अगर कोई सर्विस इंपोर्ट करी जा रही है फॉर अ कंसिडरेशन, बदले में आप क्या ले रहे हैं, पैसा दे रहे हैं, whether or not in the course or furtherance of business. अब चाहे वो बिजनेस के लिए हो या नहीं हो, यानी कि अगर कोई पर्सनल यूज के लिए भी आप कोई सर्विस लेते हैं तो वो भी इसके अंदर आएगी। मान लेते हैं कि एक, एक कोई पर्सन है, अगर वो बिजनेस है और वो किसी आउट आउटसाइड इंडिया से कोई सर्विस ले रहा है, मान लेते हैं कोई कंसल्टेंसी ले रहे हैं, तो तो वो आएगा ही आएगा इसके अंदर। अगर वो बिजनेस पर्सन नहीं है तो भी वो जो सर्विस होगी वो बिजनेस के लिए, वो सॉरी वो Supply ट्रीट करी जाएगी। अभी आगे एग्जाम्पल जब देखेंगे और क्लियर हो जाएगा। कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में या ईमेल पर। Clause C, the activities specified in schedule one made or agreed to made without a consideration. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Schedule 1 में जो एक्टिविटीज दे रखी है, अब चाहे वो कंसिडरेशन के साथ हो चाहे बिना कंसिडरेशन के हो, अगर बिना कंसिडरेशन के है तो भी Supply मान लिया जाएगा। अब हमने क्लॉज ए देखा था, उसमें दो तीन चीज़ें देखी थी कि Supply हो रहा है, बदले में पैसा आप ले रहे हैं और बिजनेस पर्पस के लिए है। Supply है, कंसीडरेशन है, बदले में आप कुछ ना कुछ ले रहे हैं और बिजनेस पर्पस के लिए है, तो उसे हम इंक्लूड करते हैं किसके अंदर, Supply के अंदर। क्लॉज बी क्या बोलता है, अगर आप इंपोर्ट करते हैं कोई सर्विस और आप पैसा पे कर रहे हैं, अब कंसिडरेशन किसी भी फॉर्म में हो सकती है, अगर आप कंसिडरेशन दे रहे हैं, चाहे वो सर्विस जो आपने ली है वो बिजनेस पर्पस के लिए हो या ना हो, उससे मैटर नहीं करता, वो Supply के अंदर मान लिया जाएगा। जो क्लॉज सी है वो थोड़ा सा और उल्टा है। वो ये कहता है कि जो भी एक्टिविटीज हम बता रहे हैं Schedule 1 में, अब Schedule 1 में हम देखेंगे कौन कौन सी एक्टिविटीज आ रही हैं, उन्हें हम Supply ट्रीट करेंगे अगर वो बिना कंसिडरेशन के हैं तो भी।
तो Schedule 1 में चार तरीके के एक्टिविटीज़ दे रखी हैं जिन्हें अगर अप्लाई किया जाएगा तो उन्हें Supply माना जाएगा, अगर वो बिना कंसिडरेशन के है यानी कि फ्री Supply है तो भी वो टैक्सेबल होंगी। अगर परमानेंट ट्रांसफ़र कर दी हमने या डिस्पोज कर दी अपने बिजनेस की एसेट्स को, हमारा बिजनेस बंद हो रहा है या हमारी कोई मशीन थी, अगर वो मशीन लॉस हो गई है या मशीन को हमने किसी को ट्रांसफ़र कर दिया है, फ्री में कर दिया है बिना किसी कंसिडरेशन के, और उस पर अगर हमने इनपुट टैक्स क्रेडिट अवेल किया था तो वो Supply जो फ्री Supply है एसेट्स की उसे Supply माना जाएगा और वो टैक्सेबल होंगी। तो क्या मतलब हुआ इसका? इनपुट टैक्स क्रेडिट का यहाँ क्या मतलब है? इनपुट टैक्स क्रेडिट को डिटेल में तो हम आने वाले कई लेक्चर्स में पढ़ेंगे, लेकिन जो इंट्रोडक्शन वाली पार्ट था, जो फर्स्ट लेक्चर था, उसमें हमने देखा था कि हाउ GST वर्क, कैसे GST काम करता है। तो उसमें हमने क्या देखा था कि अगर कोई सप्लायर है, जब वो कोई आइटम बेचता है तो उस पर GST चार्ज करेगा, लेकिन बेचने से पहले वो खरीदेगा भी तो सही, या मैन्युफैक्चरर है तो वो रॉ मटेरियल खरीदेगा बनाने के लिए, या फिर वो कोई असेट खरीदेगा बिजनेस पर्पस के लिए, कंप्यूटर्स खरीदेगा, फर्नीचर खरीदेगा, मशीनरी खरीदेगा और बहुत सारी एसेट खरीदेगा। अब वो जो एसेट खरीदेगा बिजनेस पर्पस के लिए, तो उन एसेट के ऊपर भी उसने GST पे किया होगा एज अ बायर, लेकिन उन एसेट का इस्तेमाल वो बिजनेस पर्पस के लिए कर रहा है ताकि वो अपनी सर्विसेज दे सके या कोई आगे गुड्स प्रोवाइड कर सके। तो उन एसेट के ऊपर जो उसने GST पे किया होगा गवर्नमेंट को, उसका बेनिफिट उसने ले लिया होगा इनपुट टैक्स क्रेडिट की फॉर्म में। तो अगर ये बेनिफिट उन्होंने लिया है, इसको डिटेल में हम आगे समझेंगे, बहुत सारे लेक्चर्स में इसकी बात होगी। तो अगर उसने इनपुट टैक्स क्रेडिट का बेनिफिट ले लिया है तो और वो बिना कंसीडरेशन के उसने किसी को ट्रांसफ़र कर दी, फ्री में दे दी या लॉस हो गया उसका, तो भी उसे हम Supply मान लेंगे कि Supply हो गई, और Supply हो गई तो वो हम GST के दायरे में उसे ला सकते हैं। जो पॉइंट नंबर 2 है, Supply ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ।
between related person. अगर कोई पर्सन रिलेटेड है और उनके बीच में ये Supply हो रही है, अगर वो फ्री में भी हो रही है, कोई पैसा वो नहीं ले रहे। वो क्यों नहीं ले रहे पैसा? क्योंकि वो चोरी करना चाह रहे थे। अब इसके पीछे एक कहानी समझते हैं। कहानी यह है कि एक सप्लायर है, अब इसके पास आ, कई सारा आइटम है, ठीक है। अब ये अपने ही किसी रिलेटेड पर्सन को सेल करना चाहता है, लेकिन अगर वो रिलेटेड पर्सन को सेल करेगा, बेचेगा सामान, तो उसके ऊपर उसे टैक्स देना पड़ेगा, ये इस रिलेटेड पर्सन को टैक्स देना पड़ेगा। अब ये जो रिलेटेड पर्सन है, अब इसे ये सामान चाहिए अपने, अगर बिजनेस पर्पस के लिए चाहिए होता तो तो ये खरीद लेता, और खरीद लेता फिर आगे ये बेच देगा, तो आगे इसे बायर से बेनिफिट बेच लेता, वहाँ से GST कलेक्ट करता और परचेस पर जो टैक्स पे किया उसे इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर लेता, तो तो कोई प्रॉब्लम थी ही नहीं। लेकिन इस रिलेटेड पर्सन को मान लेते हैं ये पर्सनल यूज़ के लिए चाहिए। अब अगर पर्सनल यूज़ के लिए लेंगे तो उसे इनपुट टैक्स क्रेडिट का बेनिफिट नहीं मिलेगा और ये पूरा का पूरा टैक्स, क्योंकि ये कंज्यूमर बन जाएगा तो ये गवर्नमेंट के पास चले जाएगा, तो इसको ये प्रोडक्ट महंगा पड़ जाएगा। तो अब ये क्या करेंगे, ये फ्री में ये सामान बेच देगा। अब ट्रांजैक्शन क्या है, जीरो प्राइस जीरो है, तो जीरो के ऊपर कोई भी टैक्स लगाओगे तो जीरो ही होगा, तो जब जीरो ही होगा तो कोई टैक्स तो पे करना ही नहीं है और ये बेनिफिट रिलेटेड पर्सन को मिल जाएगा। इसी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए Schedule 1 को इंट्रोड्यूस किया गया और उसमें बोला गया अगर रिलेटेड पर्सन के बीच ट्रांजैक्शन हो रही है, आप बेशक फ्री में करो, आप बेशक पैसा मत लो, लेकिन गवर्नमेंट को तो GST पे करना पड़ेगा, गवर्नमेंट के पास GST पहुंचना चाहिए। अब GST किस अमाउंट पे चार्ज होगा ये हम आने वाले लेक्चर्स में समझेंगे। अभी हमारा मकसद सिर्फ Schedule 1 को समझना है और Supply की डेफिनेशन को समझने का है। तो अगर फ्री Supply है रिलेटेड पर्सन के बीच में, अब सवाल ये उठता है कि रिलेटेड पर्सन कौन होगा। तो रिलेटेड पर्सन को डिफाइन किया गया है सेक्शन 15 के अंदर। तो अब हम आ जाते हैं।
सेक्शन 15 में। सेक्शन 15 को हम पूरा अभी नहीं देख रहे हैं क्योंकि जब हम वैल्यू ऑफ टैक्सेबल सप्लाई करेंगे तब हम इसे डिटेल में देखेंगे। अभी सेक्शन 15 में हम सिर्फ रिलेटेड पर्सन की मीनिंग समझने के लिए इसे देख रहे हैं। तो इसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो डिफाइन करती है कि रिलेटेड पर्सन कौन होगा। For the purpose of this act related person कौन होगा? सच पर्सन, और यहाँ पर पर्सन का मतलब सिर्फ नॉर्मल नेचुरल पर्सन से नहीं, आर्टिफिशियल पर्सन, कंपनीज है, एलएलपी है, फर्म है, सोसाइटी है, कोई आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन है जैसे ट्रस्ट हो गई, वो सारे लोग भी पर्सन के अंदर आते हैं। अगर कोई पर्सन, मान लेते कोई कंपनी है, उस कंपनी के ऑफिसर है, डायरेक्टर है, वो सब रिलेटेड पर्सन में आएंगे। अगर कोई डायरेक्टर है, वो कंपनी का जो प्रोडक्ट है वो ले जाता है अपने पर्सनल यूज़ के लिए, फ्री में ले जा रहा है, तो बेशक ले जाए फ्री में, लेकिन उस पर GST पे करना पड़ेगा। अगर फर्म में जो पार्टनर्स हैं वो भी रिलेटेड पर्सन है, अगर बिजनेस पार्टनर्स हैं और वो बिजनेस का आइटम अपने घर के लिए ले जाते हैं, बेशक ले जाएं, लेकिन GST पे करना पड़ेगा। अगर एम्प्लॉयर है और अपने एम्प्लॉय को कोई चीज़ प्रोवाइड करता है, कोई चीज़ फ्री में देता है, तो बेशक दे, लेकिन अगर उसका प्राइस फिफ्टी थाउजेंड एक साल में, फिफ्टी थाउजेंड पर ईयर, एक साल में उसने बहुत सारी चीज़ें दी और बहुत सारी चीज़ें जो उसने एक साल में दी, तो फिफ्टी थाउजेंड तक का वो गिफ्ट मान लिया जाएगा, यानी कि उस पर GST एप्लीकेबल नहीं होगा। लेकिन पचास हज़ार से अगर ज़्यादा का आइटम उसने दिया है तो वो ट्रीट किया जाएगा GST के अंदर एज अ सप्लाई और उस पर टैक्स चार्ज होगा। एनी पर्सन डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ओन या कंट्रोल करता है 25% की ओनरशिप, यानी कि शेयर्स, शेयर्स का मतलब ओनरशिप, तो उस पर्सन को भी हम मान लेंगे रिलेटेड पर्सन, क्योंकि भाई बिजनेस में 25% से ज़्यादा का उसके पास मालिकाना हक है। One of them directly और इनडायरेक्टली कंट्रोल्स the other. अब एक दूसरे को कंट्रोल करता है, कैसे? फॉर एग्जांपल एक कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, सब जानते हैं, बहुत फेमस कंपनी है आरआईएल। अब रिलायंस जियो जो है, अब रिलायंस इंडस्ट्रीज के इस कंपनी में मान लेते हैं शेयर्स हैं, और शेयर्स अगर 25% से ज़्यादा के हैं तो, तो इसका कंट्रोल है इसमें, और दूसरी तरीके से कैसे कंट्रोल कर सकता है? अगर ज़्यादातर जो डायरेक्टर्स हैं वो कॉमन हैं दोनों कंपनीज में, तो ऑटोमेटिकली इनका एक दूसरे पे कंट्रोल हो जाता है। या इन दोनों में किसी थर्ड का, थर्ड कंपनी का पैसा लगा हुआ है और वो तीसरी कंपनी इन दोनों को कंट्रोल करती है, तो ये दोनों भी आपस में रिलेटेड हो जाएंगे। अगर फैमिली मेंबर सेम है तो भी रिलेटेड पर्सन के अंदर आएंगे, और पर्सन का मतलब लीगल पर्सन भी यहाँ पर है। Person who are associated in the business of one another as a sole agent और सेल डिस्ट्रीब्यूटर, यानी कि अकेले एजेंट है। ऐसे तो एजेंट बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन अगर कोई बिजनेस है और उसमें सिर्फ एक ही एजेंट है, एक ही डिस्ट्रीब्यूटर है, तो उस एजेंट और डिस्ट्रीब्यूटर का तो पूरा कंट्रोल है उस बिजनेस में, क्योंकि सिर्फ वही आइटम डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, तो वो जो डिस्ट्रीब्यूटर होगा रिलेटेड पर्सन माना जाएगा। Supply ऑफ गुड्स और services both between related person और बिटवीन डिस्टिंक्ट पर्सन। अब ये डिस्टिंक्ट पर्सन क्या होता है? तो डिस्टिंक्ट पर्सन को सेक्शन 25 में बताया गया है इसके बारे में। तो डिस्टिंक्ट पर्सन आप आसान भाषा में समझें तो बिजनेस एक ही है, यानी कि सेम पैन नंबर पे मान लेते हैं दो या दो से ज़्यादा GST रजिस्ट्रेशन है। एक बिजनेस है, दिल्ली में भी उसकी ब्रांच रजिस्टर्ड है, मुंबई में भी उसकी ब्रांच रजिस्टर्ड है। दिल्ली से अगर मुंबई में कोई सामान जाएगा या मुंबई से दिल्ली में अगर कोई सामान ट्रांसफ़र होगा, अब भाई दोनों उसी की फर्म है, दोनों उसी का GST रजिस्ट्रेशन है, एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में ट्रांसफ़र करेगा, चाहे बेशक फ्री में ट्रांसफ़र करे, कोई अपने से तो कोई पैसा चार्ज करेगा नहीं, बट स्टिल वो सप्लाई ट्रीट किया जाएगा और उस पर GST एप्लीकेबल हो सकता है जब वो बिजनेस पर्पस के लिए होगा। Provided that gifts not exceeding 50,000 in value in a financial year by an employer to an employee shall not be treated as supply of goods or services or both. अब क्वेश्चन ये है कि अगर 50,000 से ज़्यादा का गिफ्ट है तो क्या पूरा का पूरा सप्लाई माना जाएगा या सिर्फ 50,000 से जितना ज़्यादा है उतना हम उसे सप्लाई के अंदर इंक्लूड करेंगे। तो इस प्रोवाइजर को दोबारा रीड करते हैं। दैट गिफ्ट्स नॉट एक्सीडिंग, जो 50,000 से एक्सीड नहीं करते हैं उन्हें ही हम सप्लाई ट्रीट नहीं करेंगे। 50,000 से जो ज़्यादा है तो पूरा का पूरा गिफ्ट, मान लेते हैं 75,000 का गिफ्ट है तो पूरा का पूरा 75,000, सिर्फ 25,000 नहीं, पूरा का पूरा 75,000 सप्लाई ट्रीट किया जाएगा। Supply of goods, third point, एक प्रिंसिपल अपने एजेंट को देता है या एजेंट प्रिंसिपल के बिहाफ पे कोई गुड सप्लाई रिसीव करता है।
चाहे बेशक वो प्रिंसिपल एजेंट से कोई चार्ज ना ले या एजेंट प्रिंसिपल से ना ले, स्टिल वो सप्लाई ट्रीट करी जाएगी। और फोर्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर भी इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज की बात हो रही है, लेकिन इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज की बात तो क्लॉज बी में भी हुई थी, लेकिन क्लॉज बी में जब इंपोर्ट ऑफ सर्विस की बात हुई थी वहाँ पर इसका बिल्कुल अपोजिट था। वहाँ पर था क्लॉज बी में कि आप इंपोर्ट कर रहे हैं, कंसिडरेशन है, बिजनेस पर्पस जरूरी नहीं है। और यहाँ पर क्या है, इंपोर्ट हो रहा है, इंपोर्ट हो रहा है रिलेटेड पर्सन के बीच में सर्विसेज का। अब क्योंकि रिलेटेड पर्सन है, बिजनेस होना जरूरी है, कंसिडरेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। Import of services from a related person और from any of his other establishment outside India in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस, यानी कि विदाउट कंसिडरेशन है चलेगा, बिजनेस पर्पस के लिए है, रिलेटेड पर्सन अगर प्रोवाइड कर रहा है सर्विस तो उसे हम सप्लाई ट्रीट करेंगे। तो ये थी आज का वीडियो जिसमें हमने स्कोप ऑफ सप्लाई का अभी पूरा पार्ट नहीं, सिर्फ सब, सब Section 1 देखा है, जिसके अंदर हमने Section 1 का clause A, clause B, clause C, goods की डेफिनेशन देखी, सर्विसेज की डेफिनेशन देखी, इसके अलावा हमने मनी की डेफिनेशन, कंसिडरेशन की डेफिनेशन, Actionable Claim और बहुत सारे टर्म्स को हमने समझने की कोशिश करी है। तो ये पार्ट हमने कवर कर लिया है। अब इसके बाद सबसेक्शन 1A और सबसेक्शन टू को, सेक्शन टू, सबसेक्शन 2 को हम आगे देखेंगे आने वाली वीडियो में, जो कि बहुत जल्द आएगी। और उसमें हम इसके साथ साथ, इसे कवर करने के साथ साथ कुछ क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करेंगे, एग्जाम्पल के साथ समझेंगे कि वहाँ पर सप्लाई होगी या नहीं होगी। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें। वीडियो अगर सही में आपको पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करें और शेयर करें। अगर आपको कोई चीज़ इसमें ठीक नहीं लगी, आप चाहते हैं कि कोई करेक्शन हो या फिर आपके कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा या आप ईमेल कर सकते हैं। लेकिन अब एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि कुछ लोग कमेंट करते हैं और वो एक्सेप्ट करते हैं कि आधे घंटे एक घंटे में मैं तुरंत रिप्लाई कर दूं, तो कई बार ये पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि बहुत सारी क्वेरीज आती हैं। तो कम से कम 24 घंटे 24 आवर्स का वक्त मुझे दीजिए। अगर कमेंट बॉक्स में आपका रिप्लाई नहीं आता है तो आप ईमेल कर सकते हैं, ईमेल पर आपका रिप्लाई ज़रूर आएगा।